Hi friends, welcome back to Education India. तो आज हम बात करेंगे मौसम विभाग के बारे में। आप सभी को बताएंगे कि आने वाले चार दिनों तक देश में मौसम कैसा रहेगा, कहां पर कितनी बारिश होगी और कहां पर भयंकर तूफान आएगा। और साथ में आपको ये भी बताया जाएगा कि एक से चार जुलाई तक देश के किन किन इलाकों में हाई अलर्ट भी जारी हुआ है भयंकर बारिश और भयंकर तूफान को लेकर। तो अभी आपको पूरा का पूरा भयंकर तूफान के बारे में और भयंकर बारिश के बारे में जानकारी दी जाएगी और आपको पूरा का पूरा मौसम का पूर्वानुमान दिया जाएगा। इसलिए आप ये वीडियो भी पूरा का पूरा ध्यानपूर्वक लास्ट तक देख लीजिए ताकि आपको एक एक जानकारी बिल्कुल सही और सटीक तरीके से प्राप्त हो जाए। और साथ में आप ये भी जान जाए कि किन किन इलाकों में भयंकर तूफान आने वाला है। लेकिन उससे पहले हम आपसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहते हैं कि यदि आप कोई भी जानकारी मौसम की सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, जिसके लिए आपको वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, आपको उसको दबाना है। और जैसे आप उस सब्सक्राइब बटन को दबाएंगे तो पास ही में आएगा एक घंटी का निशान, उसको भी आपको जरूर दबाना है ताकि आपको मौसम की हर एक जानकारी सबसे पहले देखने को मिल जाए और आप वो जानकारी प्राप्त करने के बाद में भयंकर तूफान और भयंकर बारिश से सबसे पहले सावधान भी हो जाए। और साथ ही में आप इस वीडियो को अपना सपोर्ट भी दीजिए, जिसके लिए आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना होगा। लाइक करने से आपका सपोर्ट वीडियो को मिल जाएगा और शेयर करने से आपके भाई बहन मित्र जो भी होंगे वह भी ये वीडियो प्राप्त कर लेंगे। इसलिए आप इस वीडियो को लाइक और शेयर भी अवश्य कीजिएगा और आगे से आगे ये वीडियो जरूर जरूर भेजिएगा ताकि वह भी इस भयंकर बारिश और भयंकर तूफान से सावधान होकर अपनी जान बचा पाए। तो अब हम बात कर लेते हैं जानलेवा तूफान के बारे में और जानलेवा भीषण बारिश के बारे में, और आपको बता देते हैं कि किन किन इलाकों में यह आने वाली है भयंकर तूफान और भयंकर बारिश। तो मौसम विभाग के मुताबिक बड़ी अपडेट यह आई है कि एक से चार जुलाई तक देश के कई बड़े-बड़े हिस्से भयंकर तूफान की चपेट में रहेंगे, जिस कारण बड़े-बड़े इलाकों में हाई अलर्ट भी जारी हो चुका है और कुछ इलाकों में भयंकर बारिश और ओलावृष्टि को लेकर भी येलो अलर्ट जारी हुआ। आप देख लेते हैं किन किन इलाकों में किस प्रकार की भयंकर बारिश होने वाली और किस प्रकार से भयंकर तूफान आने वाला है, जिससे भयंकर तबाही भी मचने वाली है। अब देखते हैं पूरी की पूरी जानकारी मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार। तो मौसम विभाग ने जारी कर डाली एक बहुत बड़ी चेतावनी और सभी को चार जुलाई तक सावधान रहने को कहा है, क्योंकि मौसम विभाग के मुताबिक ये बात आई है कि चार जुलाई तक देश के कई बड़े-बड़े हिस्सों में भयंकर बारिश और भयंकर तूफान होने वाला। ये भारतीय मौसम विभाग की तरफ से एक ताजा बुलेटिन में बात कही गई है और कई राज्यों के लिए भयंकर भारी चेतावनी भीषण तूफान और भीषण बारिश को लेकर जारी हुई। आपको बताएं तो भारतीय मौसम विभाग ने चेतावनी जारी करते हुए जो है कहा है कि गुजरात के वलसाड में लगातार बारिश से हालात खराब हो रहे और वहीं महाराष्ट्र में शुक्रवार से शुरू हुई मानसून की बारिश अब आफत बनती जा रही है और इस कारण मौसम विभाग के माने तो ये लगातार बारिश अब और प्रचंड हो जाएगी और इसकी गति और तीव्र हो जाएगी, जिस कारण गुजरात और महाराष्ट्र के बड़े बड़े क्षेत्रों में कहा गया है कि भयंकर बारिश हो सकती है। और वहीं पिछले 24 घंटों में मुंबई के सभी क्षेत्रों में 200 मिलीमीटर की बारिश दर्ज की गई है, जिस कारण आगे भी ऐसी बात आ रही है और बताया यह जा रहा है कि आगे भी ऐसी ही बारिश दर्ज हो सकती है महाराष्ट्र के इलाकों में। और इसी कारण महाराष्ट्र और गुजरात के बड़े बड़े क्षेत्रों में हाई अलर्ट भी जारी कर दिया है मौसम विभाग ने। मौसम विभाग की माने तो ये इसके अलावा भी कुछ बड़े बड़े हिस्से भयंकर बारिश की चपेट में हो सकते हैं, जिनमें ओडिशा भी प्रमुख है। मौसम विभाग की माने तो 4 जुलाई तक भारी से भारी बारिश का अलर्ट है और ओडिशा में मौसम विभाग ने भारी से भारी बारिश की चेतावनी भी जारी की। और वहीं कोंकण गोवा में भी भारी से भारी बारिश की चेतावनी दी है। मौसम विभाग के मुताबिक ये बात आ रही है कि महाराष्ट्र कोस्टल, कर्नाटक, पूरी मध्य प्रदेश, पूरी राजस्थान और झारखंड में भारी बारिश हो सकती है। और 1 जुलाई को कोंकण, गोवा और तेलंगाना में भारी से भारी बारिश हो सकती है, जबकि केरल और माहे कोस्टल, कर्नाटक कोस्टल, आंध्र प्रदेश और यनाम, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल और झारखंड में भारी बारिश हो सकती है 1 जुलाई को। और वहीं कुछ बड़े बड़े इलाकों में 1 जुलाई को, जिनमें पूरे राजस्थान भी आ रहे हैं, झारखंड भी आ रहे हैं, वहां पर भी भारी बारिश देखने को मिल सकती है 1 जुलाई को। और वहीं मौसम विभाग के मुताबिक 2 जुलाई को मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा, कर्नाटक, पश्चिमी मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, पूरी राजस्थान, उड़ीसा, असम, मेघालय और झारखंड में तेज बारिश हो सकती है। और वहीं पूर्वोत्तर भारत के लिए भी बड़ी चेतावनी आई है 2 जुलाई को। और इसके अलावा आपको बता दें तो उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में भी वज्रपात और हिमपात की बहुत ही बड़ी चेतावनी जारी हुई है 2 जुलाई को। और 3 जुलाई को पश्चिम बंगाल, सिक्किम, उत्तराखंड, चंडीगढ़, पूरी राजस्थान, दक्षिण कर्नाटक, केरल में भारी बारिश की आशंका है। और हिमाचल प्रदेश में ओलावृष्टि और भारी बारिश की भी आशंका है और इसी को लेकर चेतावनी भी जारी हो चुकी है 3 जुलाई को देश के बड़े बड़े इलाकों में। और वहीं 4 जुलाई को देखिए आपको बता दें तो कोंकण एंड गोवा, मध्य प्रदेश और विदर्भ के कुछ हिस्सों में भारी से भारी बारिश हो सकती है। और वहीं पश्चिम बंगाल, सिक्किम, उत्तराखंड, चंडीगढ़, पूरी राजस्थान, दक्षिणी कर्नाटक, केरल में भारी बारिश हो सकती है। और इसके अलावा आपको बताएं तो राजस्थान के लिए एक और अच्छी खबर है जो कि मानसून को लेकर आई है। आपको बताएं तो मानसून की स्थिति बहुत अच्छी है, जिसका ये बताया जा रहा है कि 3 जुलाई तक मानसून राजस्थान में पहुंच सकता है। और यहाँ पे कुछ ऐसी स्थिति बनी हुई है जिस कारण ये बात मौसम विभाग ने कही है। मौसम विभाग के मध्य के अनुसार बात यह आ रही है कि 30 जो यहाँ पे 3 जुलाई के बीच राजस्थान के कुछ 8 जिलों में मौसम विभाग ने भारी चेतावनी दी है एक भयंकर बारिश की। और वहीं इसके अलावा मौसम विभाग ने कई जिलों में तेज अंदर की भी 3 जुलाई तक भयंकर जो यहाँ पे चेतावनी दी है और भीषण विशाल का तूफान की भी चेतावनी दी है राजस्थान के कुछ बड़े बड़े इलाकों में। और वहीं भीषण तूफान के अधिकतर चेतावनी पश्चिमी राजस्थान के लिए दी है और अंदर की भी अधिकतर चेतावनी पश्चिमी राजस्थान के लिए ही दी है।
और इसी प्रकार झारखंड में भी मौसम विभाग ने एक भयंकर बारिश के साथ वज्रपात की आशंका व्यक्त की है। मौसम विभाग के मुताबिक ये बात आ रही है कि वज्रपात की आशंका है और मौसम विभाग ने राजधानी रांची सहित कई जिलों में भारी से भारी बारिश की भी आशंका जता डाली है। मौसम विभाग का कहना है कि चौसठ मिलीमीटर से 115 मिलीमीटर तक बारिश हो सकती है। विभाग के मुताबिक ये बात आ रही है कि मानसून के सक्रिय होने के बाद से राज्य में शिफ्ट बारिश हो रही है, लेकिन अगले तीन दिनों में राज्य के कुछ हिस्सों में भारी बारिश दर्ज हो सकती है और कुछ हिस्सों में मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक ये बात आ रही है कि अगले तीन दिनों में झारखंड के दक्षिण हिस्से और मध्य झारखंड में भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के जो निदेशक है एस टी कोटाल, उन्होंने ये बात कही है। एस डी कोटाल के मुताबिक ये बात आई है कि रांची सहित जमशेदपुर, सरायकेला, चाईबासा, सिमडेगा, लोहरदगा और गुमला में जो है चौसठ मिलीमीटर से 115 मिलीमीटर तक की बारिश दर्ज की जा सकती है, जबकि दुमका, पाकुड़, साहिबगंज, बोकारो और धनबाद में मध्यम दर्जे की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने चेतावनी जारी करते हुए भारी बारिश के साथ वज्रपात की भी आशंका व्यक्त कर दी है। और एस टी जो है यहाँ पे कहा है, एस टी की तरफ से ये बात आई है कि सभी लोग सतर्क रहिएगा जो है 4 जुलाई तक, क्योंकि 4 जुलाई तक झारखंड के लिए भी बड़ा खतरा है एक भयंकर तूफान और भयंकर बारिश से। और वहीं उत्तर प्रदेश के लिए भी बड़ी अच्छी खबर आ रही है कि मानसून जो है लखनऊ समेत बड़े-बड़े जिलों को जल्दी कवर करने वाला है। ये मौसम विभाग की अपडेट आई है। मौसम विभाग की माने तो आप सभी को बता दें तो कानपुर में भी कल या फिर परसों दस्तक दे सकता है यहाँ पे मानसून। और इसके अलावा नागपुर समेत बड़े-बड़े इलाकों को भी कवर करने जा रहा है मानसून। ऐसी अभी तक की अपडेट आई है मौसम विभाग की तरफ से। और उत्तर प्रदेश के लिए बड़ी खुशखबरी है कि मानसून उनके राज्य को कवर करने जा रहा है तकरीबन तकरीबन पांच जुलाई तक पूरे उत्तर प्रदेश को। तो उत्तर प्रदेश के लिए बड़ी अच्छी खबर है मानसून को लेकर। और वहीं इसके अलावा आपको बता दें तो मध्य प्रदेश में अच्छी बारिश की आशंका 4 जुलाई तक बताई जा रही है। आपको बताएं तो हल्के मध्यम दर्जे की बारिश की आशंका है, लेकिन लोग गर्मी से निजात और किसानों को खुश करने वाली राहत होने वाली है, यानी कि किसानों की खेती में कोई बाधा वाली बारिश नहीं होने वाली है मध्य प्रदेश राज्य में। आपको बताएं तो भोपाल राज्य में 30 जून को भी अच्छी बारिश देखने को मिली थी और यह आशंका है कि 1 और 2 जून को भी तकरीबन तकरीबन 3 बजे से 6 बजे के बीच तकरीबन तकरीबन 3 घंटों तक अच्छी बारिश हो सकती है, 2 दिन लगातार। ये मौसम विभाग की अपडेट आई। और मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि भोपाल के आसपास के राज्यों में जो है जिलों में भी अच्छी अच्छी बारिश हो सकती है। हरियाणा में भी अच्छी बात आ रही है कि कुछ दिल्ली सटे इलाकों में अच्छी बारिश हो सकती है। और वहीं दिल्ली एनसीआर के लिए भी अच्छी खबर यह है कि कल और परसों से लेकर 4 जुलाई तक अच्छी बारिश देखने को मिल सकती है, यानी कि 3 दिन अच्छी बारिश देखने को मिल सकती है और कहीं-कहीं आफत वाली बारिश भी हो सकती है दिल्ली एनसीआर में। तो इस प्रकार से ये मौसम विभाग ने जानकारी दी और इसी जानकारी के तहत मौसम विभाग ने आप सभी लोगों को भयंकर बारिश से चेताते हुए सावधान भी किया है और सतर्क रहने को कहा है 4 जुलाई तक, क्योंकि देश में कुदरत का प्रचंड कहर हो सकता है जिससे जनहानि और जानलेवा बहुत ही बड़ा यहाँ पे तूफान हो सकता है। जान माल की पूरी की पूरी आशंका मौसम विभाग ने बताई है और आप सभी को सावधान और सतर्क भी कर दिया है इस भयंकर बारिश और भयंकर तूफान से।
तो इस प्रकार से मौसम विभाग ने 1 से 4 जुलाई तक रेड अलर्ट जारी करके आप सभी को सावधान किया और देश के कई बड़े बड़े हिस्सों को जो है भयंकर तूफान की चपेट में आने की आशंका बताइए 1 से 4 जुलाई तक। तो 1 से 4 जुलाई तक आप भी बच के रहिएगा इस भयंकर तूफान और भयंकर बारिश से, क्योंकि ये जनहाले वाला है भयंकर तूफान और भयंकर बारिश। तो यही है मौसम विभाग की ताज़ा जानकारी आप सभी के लिए। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा, शेयर तो आप जरूर करिएगा, ताकि ये जो जानकारी है वह आपके भाई बहन मित्र जो भी हो वह भी प्राप्त कर ले और वह भी इस भयंकर बारिश और भयंकर बारिश के साथ तूफान आने वाले तूफान से भी सावधान होकर अपनी जान बचा पाए। इसलिए आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करिए और साथ ही में यदि आप हर एक जानकारी मौसम की प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे इस चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करिए और पास ही में आ रहे घंटी के निशान को दबाइए ताकि आपको आगे भी हर एक मौसम की जानकारी मिल जाए। तो इस वीडियो में बस नहीं था, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।